असलाम उलेकुम सुडेंट्स मैं हूँ आपका टीचर मुहम्मद सल्मान अफसेंट्स आज के लेक्चर में हम करेंगे FSE Part 1, ICS Part 1 के चैप्टर No.3 Motion and Force का Another Topic जैसा कि हमारे लेक्चर चलने हैं उसी का तसलसल है आज का हमारा टॉपिक होगा Review of Equations of Uniformly Accelerated Motion बड़ी डिटेल के साथ समझाओंगा Basically ये 9th grade के चैप्टर No.2 का टॉपिक है यहाँ पर क्यों जरूरत है क्योंकि यहाँ जो चैप्टर पर दिये Motion and Force अब अफकोर्स आप जानते कोई भी motion जब होगी तो वहाँ Equations of Motion ज़रूर आएंगी इसलिए ये टॉपिक बहुत important है इस चैप्टर में बहुत से numerical इन ही Equations से साल्व होने जैसा के 9th grade में हम 10th grade में हम करते थे इह Equations of Motion क्या है ये कहां से आई, किस तरह से आई, इनका तालुक क्या है, relation क्या है किन किन factors पर depend करती है ये ऐसी क्यों है किस motion के लिए है ये सारी detail आज के lecture में आपको मिलने वाले जल्दी से online हो जाई है जल्दी से इस lecture को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों से share कर दीजे इस link को, और जल्दी से खुछ भी active हो ताकि इस lecture को start किया जा सके, इस previous हम इस chapter number 3 के काफी topic पढ़ चुके है, सबसे पहले हमने displacement फड़ा, फिर velocity instantaneous velocity, average velocity excavation, ये सब कुछ पढ़ चुके velocity time graph जो बहुत important topic, long question के दोर पर आता है वो हम detail के साथ discuss कर चुके हैं, अगर वो सारे lectures आप देखना चाहते हैं, तो यहां मौझूद link पर click कीजिए और पूरी हमारी playlist success कीजिए और देखिए सारे lectures, ताकि आपको इस chapter की अच्छे से समझा सके, एक-एक concept आपका clear हो सके, आपकी understanding का level बहुत high हो, आप हर तरह के MCQs को solve कर सके जो board के exams के मराने और इस दफ़ा तो आप जानते हैं, student learning objectives 30% जो आपका paper है conceptual सवालात होने हैं इसलिए आपको ये lecture देखने चाहिए detail के साथ आगे भी आपको इंशाला help out करेंगे MDCAD, ECAD और इसी तरह से इंशाला आपको videos मिलते हैंगे जिनमें हम पूरे chapter के objective, MCQ, short question भी आपके साथ share करेंगे और जैसा कि promise है February तक हम इंशालेगे इसलिए बस खतम कर देंगे और फिर एक sequence चलेगा जिसमें हम objective, short question सब कुछ इस पूरी book का cover कर रहे होगे तो स्वेंस पहले इसकी heading को समझ लीजिए review का मतलब होता है दोबारा से देखना हम दोबारा देखने जा रहे है review जैसे cricket के अंदर आप देखते है आप batsman baller review लेता है empire की decision से agree नहीं करता मैं दोबारा देखना चाहता review किनको equations मसा बाते आप uniformly accelerated motion जब कोई body uniform acceleration के साथ जा रही हो पिछला topic इस video के लिए इस lecture के लिए आपको पिछला lecture ज़रूर देखना चाहिए जिसमें मैं आपको velocity time graph समझा चुका हूँ कहां कहां uniform speed के लिए uniform acceleration के लिए और variable acceleration के लिए तीन तरह के graph बना कर detail से समझाया था यहां link मिल जाएगा click करके आप video ज़रूर देख लिए याद रहे प्यारे वर्चो 9th class grade 9 के अंदर chapter number 2 kinematics के अंदर आपने equations of motion पड़ी थी हरकत की मसावा थी और अगर याद हो equations of motion के साथ एक paragraph लिखा था कि equations of motion कब आती है जब body state line motion कर रही हो और कैसे motion कर रही हो uniform acceleration के साथ uniform acceleration के लिए हमारे पास velocity time graph state line आता है एक slope आता है एक incline plane आती है यह हमने previous lecture के अंदर भी पड़ा और मैं आपको recall करवाद हूँ आपकी memory चे after two 9th class वे दो साल होगे हैं भूलगे होगे लेकिन पिछला lecture जबूँ देख लिए ताकि आपको पता हो यह graph कैसे बनता है velocity time graph जब कोई car जब कोई body जब कोई जहाज uniform acceleration से move कर रहा हो तो उसका graph velocity time graph will be a state line will be a incline plane यह slide की तरह slope की तरह इस्ता graph बनेगा और याद रहे equations of motion हरकत की मसावाते जो है वो कब drive होती है कब आती है किस motion के लिए है जब body state line motion करी हो और उसका acceleration भी क्या हो uniform acceleration rate of change of velocity rate of change of velocity rate of change of velocity हर patch के अंदर हर रास्ते के अंदर throughout the motion एक जैसा रहे उसे uniform acceleration कहते है यहाँ calculate कीजिए 2 meter per second से यहाँ करिए 2 meter per second स्केर हर जगा value calculate करे तो उस body की acceleration हर second 2 meter per second की रफ़तार बढ़ती जारी है हर second 2 meter per second की रफ़तार बढ़ती जारी है अगर 4 meter per second स्केर का acceleration है इसका मतलब हर second 4 meter per second 4 meter per second हर second के अंदर उसकी velocity बढ़ती जारी है 10 थी तो 14 14 से 18 18 से 22 22 से 26 यह होता है acceleration का meaning जब किसी body का acceleration चार मीटर पर सेक्ट स्केर हो अगर किसी वाड़ी गार टू मीटर पर सेक्ट स्केर एक्सेरेशन इसका मतलब है हर सेकिन उसकी विलास्टी टू मीटर पर सेक्ट तू मीटर पर सेक्ट भढ़ ही है रुकी नहीं है भढ़ ही है कॉंस्टल एक्सेरेशन के साथ दस से बारा, बारा से चोदा, चोदा से सोला, स्मोर भी होई, velocity इसकी भढ़ते जाना, पर साकिन इसको कहते है, एक्सरेशन, और इसी तरह से घटना भी एक्सरेशन होता है, लेकिन हम increasing acceleration का graph आपके सामने बनाए हुए है, velocity time graph, अब मैंने इस situation बता दी, इसमें क्या है, acceleration होता ही कब है, जब किसी body की initial velocity कुछ और हो, final कुछ और हो, initial थोड़ी, final ज्यादा, initial ज्यादा, final थोड़ी, initial ज्यादा, final थोड़ी होगी, तो सरी retardation कहेंगे, deceleration कहेंगे, negative acceleration कहेंगे, लेकिन यहां हम positive acceleration की बात करेंगे, velocity increasing की बात करेंगे, तो initial velocity अगर 10 है, final velocity 15, race पर पाउं रखा, force लगाई, velocity भढ़ गई, फासला कितना तै किया, S, time कितना लगा, T, यह सारी situation हमें, 9th grade के अंदर एक पूरा paragraph लिखते थे, कि let's suppose a body is moving with uniform acceleration, uniform acceleration, या constant acceleration, जो body uniform acceleration के साथ जारी होगी, state line में जारी होगी, क्योंकि आप जानते, state line में ही मुम्किन है, कि उसकी velocity मुसलसल भढ़ती जाए, ठीक है, कर पार्ट में, तोरो गरे पार्ट में, इस तरह से अपना acceleration constant लखना, possible नहीं होता, तो state line motion के अंदर, ये equations आती है, आईए में बताता हूं, equations कौन कौन सी equation है, फॉस्ट equation है, अगर आपको याद हो, याद होगा, ये चार चीज़ों के दर्म्यान तालुक है, final velocity, initial velocity, acceleration of time, ये कैसे आई, यहाँ डिसकस नहीं करेंगे, प्रकाइदा से इसकी derivation हम पढ़ चुगे है, जब हमने ये graph होना आया था, यहाँ सब्धेस की calculation की थी, और result ये निकला था, final velocity किसके बराबर, initial velocity plus acceleration into time, ये आपके पास first equation है, चार चीज़ों के दर्म्यान तालुक, क्या फाइदा है इस equation का, अगर तीन चीज़े मलूप हो, चोथी मलूप की जा सकती है, final velocity हो, initial हो, acceleration हो, टाइम मलूप कर लिजी, time हो, acceleration हो, veI हो, final velocity मलूप कर लिजी, इन चारे में से, हमारी motion के दुराँ, state line motion के दुराँ, uniform acceleration के साथ motion के दुराँ, अगर तीन चीज़े मालूम हो तो चोथी मालूम कर सकते हैं जो numericals के दर इंशाला हम करेंगे जब हमें data given होगा unknown हमसे जो चीज़े मांगेगा हम मालूम करके देंगे इस equation को use करके अब आपके second equation second equation फासले के लिए है अगर आपको याद हो second equation कैसे drive की थी acceleration के लीचे जो graph बन जा था uniform acceleration से body move कर रही थी इसके लीचे जितना graph बन जा था अगर आपको याद हो कुछ इस तरह से इस सारे graph का area calculate किया था area of triangle plus area of rectangle दोने को जमा किया और second equation का result आ गया distance traveled, distance covered यह कैसे निकाली थी हमें पता है जब कोई body state line में जारी होगी उसके पास constant acceleration होगा उसकी velocity बुसलचल भड़ती जारी होगी तो इसका मतलब यह है एक जितने rate से एक जितने rate के साथ उसकी velocity भड़ती जारी होगी तो यह equations आएंगी सर जी हमने तो इन पड़ी थी आपने चार लिखनी है पताता हूं चोथी कहां से आई फोर्थ equation कहां से आगी आपने परिशान नहीं को ना गभड़ाना नहीं है बस आप S is equal to VIT plus half 80 square यह कितने factors के बर्मियान है यह भी चार factors के बर्मियान है distance जो body ने cover किया वी आई जो इसकी initial velocity थी time जो से यहां से यहां जाते हुए लगा acceleration आप जानते हैं जब velocity different हो initial कुछ और, final कुछ और दुरान इस दुरान time लगे तो acceleration तो होगा ही, सबको पता है acceleration किसके दराबर है VF minus VIE over T rate of change of velocity जब भी किसी body की velocity बढ़ती है यह घड़ती है, इसका मतलब उसके पास acceleration है, तो यहां velocity बढ़ रही है तो acceleration तो है और time फिर से आगया, तो एक, दो तीन और चार factors के दरमें यह तालुक है, time दो दफ़ा आ रहा है एक ही factor consider होगा कोई तीन चीज़े मलूँ हो, तो हम जोती की मलूँ कर सकते हैं, यह time acceleration मलूँ हो तो, distance कितना गाड़ी ने, जहाज ने, बंदे ने, जो भी चीज, uniform acceleration के साथ जारी है, state line में जारी है हम उसके लिए फासला मलूँ कर सकते हैं यह है, five-die equations of motion का जो कब drive होती है जब body, state line motion कर रही हो uniform acceleration के साथ जारी हो, उसका graph इस तरह का हो जिसे क्या कहा जाता है, slope भी कहा जाता है, जिसे incline plane भी कहा जाता है, जिसे slide भी कहा जाता है, ठीक है, state line slope, incline plane third equation of motion, यह भी कुछ ऐसे ही calculate की गई थे, गर आपको याद हो फिर हमने पूरी, इस diagram को एक diagram समझा था पूरी diagram का हमने area calculate किया था, और याद है, area of trapezium, area of trapezium calculate किया था, पूरी diagram के नीचे, triangle plus rectangle पूरी diagram जो बनने थी, वो trapezium थी, और trapezium का area calculate किया, तो third equation हमारे पास आई थी, थोड़ा सा अपनी memory को review कीजी, अपने जहन को थोड़ा सा पीछे ले जाएए, एक आग साल तो आपको याद आएगा, जी सर ऐसे ही किया था, ये भी चार चीजें के दर्मियान तालुक है, acceleration, fastla, final velocity and initial velocity यही तो चीजें हैं, जब body की velocity, initial कुछ हो final कुछ हो, फासला तै हो time लगे, acceleration हो तो total कितने factors हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँचों चीजें के दर्मियान जो तालुक है, उन्हें equations of motion कहा जाता है हर equation में कमज कम चार factors आ रहे हैं, चार factors इनमें पाँचों में से आ रहे हैं, कोई तीन दीए हो तो हम जोधा मलूम कर सकते हैं, इन equations के यह फाइदे, यह equation कहां से आई यह तो distance का simple formula है किसको नहीं आता, distance का formula, distance की तरीफ, सब बच्चों को पता है, speed की तरीफ तो सब को पता भी, speed को पढ़ा था हमने सब जी speed is equal to distance over time याद कीजिए, speed is equal to distance over time, और distance किसके बराबर होगा speed into time नहीं है अब यहाँ speed की बजाए यह factor लिखा हुआ है, इसको सीधा लिख लिजी एक दफा प्यारे बच्चों, यह जो V है this is average, average velocity की सकल में लिख लिख लिया है, क्योंकि नार्मली, जब हम speed calculate करते हैं, velocity calculate करते हैं, तो average velocity ले रहे होते हैं, इस वज़ए से velocity को initial plus final divided by 2, उसने ऐसे लिख दिया है final plus initial divided by 2 velocity की बजाए average velocity ले की relation लिख दिया है, confuse होने की ज़रूत नहीं, यहीं फार्गूला, यहीं equation है लेकिन यहाँ V की बजाए average velocity लिख दी है, final plus initial over 2 final plus initial over 2 पहली plus दूसी over 2, average लेके साथ में time से multiply कर दिया यह हैं 4 equations, जब body state line motion करी हो, और state line motion के यह फायदा है कि सारे जो vectors है, velocity vector initial velocity vector, acceleration vector, फासला, displacement state line के अदर आप जानते हैं यह scalar भी deal हो सकते हैं time तो already scalar है, इन सारे factors को scalar भी लिया जा सकते, क्यों हमने पढ़ा है, अगर कोई body state line में जारी हो, तो distance and displacement same होते हैं, अगर कोई body state line में जारी हो, speed and velocity same होते यार रखिएगा, तो scalar more vectors एक जैसी terms consider की जा सकते इस वज़ा से, यह equations बढ़ी हमारे लिए फायदा मन हैं, जिनको use करके हम, जो data दिया हो उसको put करके, जो data नहीं दिया हुआ, हम निकाल सकते हैं, तो कि बहुत सी bodies हमारे इद्गी state line motion करती है rocket state line motion करते है जहाज जब fly कर रहे हैं, state line motion कर रहे हैं, bullet जब gun से निकलती है, state line motion करती है motorway पे guard नहीं state line motion करती है, तो हम इन equation को use करके, कोई factor भी आपने मलूम करना है, तो given data put करके, तूसरा data निकाल सकते हैं, जो आपको, हाजी these equations are only valid for state line motion, याद रखिएगा अब situation यह है कि अब motion हमारी तरह नहीं हो रही first कर लिए, आब bodies जमीन पर motion नहीं कर रही है जैसे हम कर रहे हैं, जैसे गाड़ियें कर रही है अब motion हो रही है, बोल्टीकल यहां तो bodies क्या जा रही है, ऐसे उपर की तरफ, यहां उपर से क्या रही है, नीचे की तरफ अब क्या होगा सर जी, जैसे पर कुछ चेंजिंज की जाएंगी क्या चेंजिंज होगी, देखे प्यारे बच्चो हमने चैप्टर नंबर टू, नाइथ क्लास के आखरी टॉपिक पढ़ा था, याद है ग्रैविटेशनल एक्सलेशन ग्रैविटेशनल एक्सलेशन के नाम से फिर Tel-5 में पढ़ा था, याद रखे, प्यारे बेंचो जमीन हर अबज़ेक को हर अबज़ेक, अगर आपके पास एक केजी, मेरा, मेरी बॉर्डी एक केजी है एक केजी के मारकर है जमीन हर एक केजी को लोहे का हैकेजी हो, कॉपर का हैकेजी हो एक जितनी फोर्स लगाती है हर एक केजी बॉडी पर एक जितनी फोर्स लगाती है और पता पर फोर्स कितनी है वान नीटन जमीन कॉटन का एक केजी हो लोहे का एक केजी हो कॉपर का एक केजी हो या आपके पास लकडी का एक केजी हो तो जमीन हर 1 kg body पर एक जितनी force लगाती जिसे gravitational field strength भी कहते थे याद आया, gravitational field strength जी, gravitational acceleration भी कहते हैं यानि जमीन के करीब करीब किसी चीज़ को छोड़ा जाए 1 kg, एक करण 2 kg, cotton 1 kg, लोहा 1 kg, copper 1 kg तो जमीन सब को एक जैसी force से खेंचेगी और प्यारे बच्चो, अगर air friction को remove कर दिया जाए इस कमरे में जहां मैं lecture deliver कर रहा हूँ इस कमरे में pump लगा कर सारी हवा को evacuate कर दिया जाए इस कमरे में से सारी हवा निकाल ली जाए, तो क्या होगा मैं तो एक secondary बचुंदा मतलब कहने का मैं बाहर से इसको view कर रहा हूँ शीशे का ये कमरा हो, एक भारी बरकम चीज़ फैंके और हलकी सी चीज़ फैंके तो क्या होगा air friction neglect होने की वज़ा से air resistance खतल हो जाने की वज़ा से जमीन massive से massive वो tiny से tiny object को एक ही acceleration से खैंचेगी एक तरफ आप भारी बरकम पत्थर भारी बरकम हाथी और एक तरफ मोर का फंक पंक फैंके यह कावज का टुकरा फैंके क्या होगा अफकोर्स आपको तो पता है कि हाथी का कितना वज़न है पत्थर का कितना वही तेजी से नीचे आना चाहिए लेकिन अगर आप इसने कमरे से air friction, air resistance निकाल दी तो जमीन हर body को वज़नी से वज़नी अलकी से बाडी को एक ही acceleration से खैंचेगी जिसका नाम है constant acceleration due to gravity या gravitational acceleration जिसकी कीमत आप लोग जानते हैं क्या पढ़ी है आपने जी 9th class के अंदर 10th class के अंदर इसकी value 10 foot करते थे लेकिन ज्यादा precise value है 9.8 meter per second square ये वो acceleration है जिसके साथ भारी से भारी हलकी से हलकी चीज़ नीचे की तरह आएगी अगर air resistance खतम कर दी जाएगी अगर और जमीन के क्रीब क्रीब है दूर नहीं जाना क्योंकि जमीन की ग्रैविटेशन फीज़ जो force है ग्रैविटेशन फोर वीक होती जाती जैसे इससे दूर जाएं इसके क्रीब क्रीब साथ है समुंदर पर जमीन के उपर इसके यहाँ एक जैसी है almost तो इसका मतलब अगर इन इक्वेलियंस को हम vertical motion पर apply करेंगे up and down motion पर apply करेंगे कोई चीज़ उपर जा रही है vertically upward, vertically downward तो इन इक्वेलियंस की सेहत पर क्या फरक पड़ेगा, क्या change आएगा, खुद देख लिजी प्यारे रचो जहां जहां A आ रहा होगा, acceleration, आम जो acceleration है जो हम जमीन पर कर रहे है rate of change of velocity इसकी वजाए gravitational acceleration आ जाएगा, जी हां, constant acceleration due to gravity आ जाएगा तो first equation क्या बन जेगी, VF is equal to VI plus GT, ये कब है, जब कोई ball उपर जा रहा हो, जब कोई rocket उपर जा रहा हो, जब कोई gain उपर जा रहा हो, जब कोई helicopter उपर जा रहा हो, या नीचे आ रहा हो, vertical motion में ये equations valid है और हमारी तरह नार्मल मोशन में, जमीन के उपर, इस plane के उपर मोशन में, हमारे एट गिन मोशन में, जिसरह हम नार्मल बोडी, जैन्मर इंसान, ये सब लोग कर रहे हैं, इस तरह की मोशन के लिए, ये equations of motion है, और शर्त ही है, कि मोशन कैसी हो, straight line, पत्थर को जब अप हैं ये आपको पता है, vertically height होती है, तो उसकी जगा H आ जाएगा, VA वैसे का वैसा, T वैसे का वैसा, 1 over 2 वैसे का वैसा, A की जगा gravitational acceleration या constant acceleration due to gravity, जो के air friction, air resistance की गहर मजूदगी में है, 2GH, A की जगा G, S की जगा H, और बाकी factors सारे वैसे के वैसे, और इस equation में का change आएगा, S की state line motion में जमीन पर थे, उसी तरहां से ये factors, ये है equations of motion, जब हम, हम surface of earth पर move करते हैं, हम normal motion करते हैं, और ये equations of motion कब use होगी, numericals में use होगी, जब हम vertical motion करेंगे, जब ball को throw करेंगे, जब rocket चलाएंगे, जब तोब खाने से गोला चलाएंगे, जब projectile motion होगी, ठीक है, जब helicopter उठे gravitational acceleration आजाएगा, gravitational field strength आजाएगी, जी, क्यूंकि आप gravity के मुखालब जा रहे होंगे, या towards gravity आ रहे होंगे, वहाँ ये oxidation होगार, जमीन के करीब करीब, जमीन के करीब करीब, जमीन के करीब करीब, इसकी value, 9 per data, जब इससे वबब जाएंगे, तो इसमें आपको changing's करना पढ़ लेकिन हम आपके level तक यही formula's, यही calculation put करेंगे, यह था आज का lecture जिसमें मैंने आपको बता दिया, कि equations are uniformly accelerated motion, जब कोई body state line motion करी हो, uniform acceleration से motion करी हो, और uniform acceleration फिर repeat कर दिया क्या है, अगर किसी body के पास acceleration 2 meter per second square है, और मुसलसर 2 meter per second square है, तभी uniform होगा न, तो उसका मतलब आप जानते हैं, किस body की अफ्तार, 2 meter per second, 2 meter per second, हर second बढ़ रही है, पहले 10 सी, अगले second वे 12, 12 से 14, 14 से जो इसको कहते है, uniform acceleration, हर patch के अंदर 2 meter per second square, 2 meter per second square, 2 meter per second square, क्योंकि हर गिजरते second, उसकी रवतार, 2 meter per second, 2 meter per second, 2 meter per second, बढ़ रही है, इसको कहा जाता है, uniform acceleration, rate of change of velocity, rate of change of velocity, rate of change of velocity, ट्व मीटर प्र सेकेंड 2 मीटर पर सेकेंड ही इसे उनिफॉस्वाром एकसेरेशन कहेंगे तब यह क्वेजिन्स वैलिड है तब यह ग्रात बनाइगा तब यह क्वेजन्ड हो नोज़ारी द्राइफ होगी और पृर जब हमारे पास रिजिस्टन्स की horns में मोशन होगी, फ्री फाल मोशन होगी, फ्री फाल अजादा ना, नीचे की तरफ या उपर की तरह, तब हमारे पास equations ये हैं, और प्री फाल में नर्मली towards the earth है, towards the earth है, अब आप गोर कीजें बेटे, अगर against पर अर्थ जाएंगे, यानि उपर से कोई चीज आ रही है, अगर नीचे से उपर जाएगे, तो यहाँ change क्या आएगा, आप सब लोग जानते हैं, जी की बजाए जब इसकी कीमत पूट करेंगे, तो जी negative g पूट करेंगे, minus 9.8 पूट करेंगे, जब भी against gravity आप जाएंगे, तो g की बजाए माइनस g आएगा, बाकी factors वही के वही रहेंगे, h भी वही रहेंगा, height negative नहीं होती, लेकिन जब कोई चीज जमीन के opposite जाती है, य जब जाएंगे, तो g की जगा negative g, negative g और negative g पूट करेंगे, यह आगे चलके आप use भी करेंगे, क्योंकि आप gravity के अर्थ के against आरे, इसकी force के against आरे हैं, जब against जाएंगे, तो g की जगा negative g आएगा, आज का लक्षर उमीद करता हूं, आपको पसंद आया होगा, बहुत असान स CQ के तोर फर आएगा, कि gravitational acceleration कब appear होता है, gravitational acceleration due to gravity की value क्या है, जब body gravitational acceleration due to gravity move करी हो, तब equations of motion क्या है, जब body towards that थारी हो, free fall motion करी हो, और negative कब है, जब against जारी हो, जब normal motion हो रही होगी, तो equations of motion क्या है, first क्या है, second क्या है, third क्या है, equation of motion के लिए शर्थ क्या है, कि body को state line motion करना चाह बॉडी को constant acceleration के साथ motion करना चाहिए तब आपके पास equations आएंगी state like motion के लिए आएंगी और वो कुछ इस थरा की होगी इंशाला हाजर होंगे नहीं वीडियो के साथ जिसमें हम Newton के last discuss करेंगे Newton's first law, Newton's second law, Newton's third law interesting, इंशाला lecture होगा हमारा stay tuned, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को रिकर लिजिए सब्सक्राइब और साथ लगे बेल के आइकोन को fit कीजिए ताकि हमारी रोज आने वाली latest वीडियो का notification आपको मिल सके पसंद आई है वीडियो तो like कर दे, share कर दे और मुझे अपने comment से जरूर हमें अगाह कीजिए आप क्या सोचते हैं, आप क्यों सा topic चाहते हैं इंशाला उस पर वीडियो बनाए जाएगी आज के लिए बस इतना ही, take care, Allah आफिस, पाकिस्तान, जिन्दावाद